सभी राशियों को शुभ करने वाला उपाय। नमस्कार मित्रों, स्वागत है SiddhTotke चैनल पर आप सभी का एक बार फिर से। 15 अक्टूबर 2022 दिन शनिवार, भगवान शनि का दिन और शनिदेव सभी के कार्यों में प्रगति दें, स्थायित्व दें, सभी के कार्यों को एक लय में चलने दें। लय तो भगवान शनि ही दे सकते हैं। धीरे चलना, धीमी गति में चलना ये स्वभाव है और इस स्वभाव के नाते आपकी चीज़ें धीमी हो जाती हैं। धीमी का मतलब देखिए, आपका अच्छा समय जल्दी से बीत जाए और शनिदेव आ गए और उस अच्छे समय को धीमा कर दिए कि धीरे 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 बीतेगा तो अच्छा है ना। तो शनिदेव अच्छे भी हैं। शनिदेव की कृपा से आपके जीवन में शुभ जो कुछ भी होना है वो देर तक होता रह सकता है। इसलिए शनिदेव से डरे नहीं, उन्हें खूब मनाएं, उन्हें खूब ध्यान करें और अपने कार्यों में प्रगति, अपने रिश्तों में स्थायित्व के लिए उनसे खूब प्रार्थना करें। भगवान शनि प्रसन्न होकर आपके जीवन में खूब शुभता देते हैं। कितना भी खराब स्थिति हो, अच्छे काम करिए, शनिदेव देख रहे हैं, वो चीज़ें ठीक कर देते हैं और आपके जीवन में अच्छी बातें होने लगती हैं। तो आइए जानते हैं उपाय जो आपको करना है, सभी राशियों को करना है, जिससे उनकी राशि शुभ हो, उनका दिन शुभ हो। और आपसे एक निवेदन है कि कृपया इस तरह का वीडियो जो आपका प्रतिदिन का है उपाय करने वाला, इसे खूब शेयर कर दिया करें ताकि इसे कोई भी कर सके और अपने दिन को बेहतर बना सके, अपने दिन में शुभता ला सके। और प्रयोग बीच में छोड़ना नहीं है। आप प्रतिदिन उपाय पा रहे हैं, एक लय में आप भी रहिए, लगातार उपाय करिए, प्रतिदिन उपाय करिए, करते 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 शुभ होने लग जाएगा। यदि आपको लग रहा है कि उपाय करके हमें कोई ऐसा विशेष लाभ नहीं हुआ आज, तो अभी रुकिए मत, अभी चलते रहिए साथ। थोड़ा समय चलने के बाद आपको एहसास हो जाएगा क्या पा रहे हैं, क्या पाना चाहते हैं, क्या मिल जाएगा, वो थोड़े समय बाद पता चलेगा, क्योंकि आप कभी थे ही नहीं इसमें और अभी भी आए हैं, तो थोड़ा सा एहसास करने के लिए रुकना होगा। तो चलिए आज का उपाय समझ लेते हैं। एक पीला धागा ले लीजिएगा, पीले धागे को काजल लगा दीजिएगा। काजल, काजल ना हो तो काली स्याही भी लगा सकते हैं, काली स्याही लगा दीजिएगा। काली स्याही भी ना हो तो कहीं से कोई राख हो, आप राख लगा दीजिएगा। राख कहाँ की, आप दिया जलाते हैं उसमें काजल बन जाता है, वही आप लगा दीजिए, वो भी चल जाएगा। तो आप उसे लगा दीजिए। उसे लगा करके थोड़ी देर के लिए इस धागे को अपने गले में, हाथ में या उंगली में लपेट लीजिए। थोड़ी देर, थोड़ी देर मतलब एक मिनट दो मिनट ना काफ़ी है। लपेटने के बाद इस धागे को उतारिए, प्रभु को प्रणाम करिए, शनिदेव को प्रणाम करिए, अपने जीवन में सुख की कामना करते हुए, जहाँ भी दिक्कत है उस दिक्कत को दूर करने की प्रार्थना करते हुए कि भगवान मेरी लव लाइफ में प्रॉब्लम है ठीक हो जाए, भगवान मेरे दाम्पत्य जीवन में दिक्कत है दूर हो जाए, भगवान मेरे व्यवसाय में दिक्कत है दूर हो जाए, भगवान मेरे जीवन में ही बहुत दिक्कतें हैं, धीरे धीरे सब दूर हो जाए, आपकी कृपा हो जाए, बोल करके आप इस धागे को किसी भी पेड़ के नीचे रख दें। शमी का पेड़ अगर आपके आसपास है तो इसे वहाँ पर डाल दें, वो बहुत अच्छा रहेगा, बहुत ज़्यादा प्रभावशाली हो जाएगा। करके देखिएगा उपाय और बताइएगा इसका असर कमेंट में। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, खुश रहिए।